नमस्कार, मैं हूं संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपकी अपनी रसोई में। आज मैं शेयर कर रही हूं यहाँ पर एलोवेरा का जूस और एलोवेरा का तेल, जो कि हमारे हेयर ग्रोथ से लेकर हमारी स्किन से लेकर हमारी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बिना किसी एडवर्टाइजमेंट के चलिए चलते हुए मैं लेकर चलती हूँ आपको अपनी बालकनी में। यहाँ पर मैंने एक गमले में लगा रखा है ये एलोवेरा। एलोवेरा का सबसे खूबसूरत प्रजातियों में से एक है ये। इसको हम किसी छोटे गमले या कंटेनर में भी लगा सकते हैं। इसके तलवार जैसी आकार की इसकी पत्तियां होती है और थोड़े से जैसे आप देख सकते हो चितकबरे से धब्बे होते हैं इसमें। इसको हम ग्वार फाटा या फिर घृत कुमारी भी बोलते हैं। आप कोशिश कीजिएगा इस तरीके का यहाँ पर एलोवेरा लेने का। बड़ी आसानी से हम इसको अपने गमले या कंटेनर में लगा सकते हैं। बालकनी में छोटी सी कंटेनर में भी हो जाता है। और इसका जेल हमारी स्किन से लेकर हमारी हेयर के लिए, हमारी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो इसको धो लेते हैं, साफ़ कर लेते हैं किसी कपड़े से। तो देख सकते हो आप किसने तलवार जैसी इसकी ये सारी पत्तियां हैं। अब हम इसका जो है यहाँ पर कांटे जैसे रहते हैं उसको पहले हटा लेंगे चाकू से, और अब हम इसका निकालेंगे जेल। इसका जूस पीना बहुत अच्छा होता है, किसी भी प्रकार का इसमें स्मेल वगैरह नहीं रहता है। तो हम आसानी से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी हेयर ग्रोथ के लिए, अपनी स्किन के लिए या अपनी बॉडी के लिए। तो इसमें किसी भी प्रकार का या तो केमिकल वगैरह नहीं रहता है। जब हम घर में इस तरीके की ताज़ी और फ्रेश यहाँ पर एलोवेरा का इस्तेमाल या तो जेल बनाने के लिए करते हैं या फिर जूस बनाने के लिए या फिर इस प्रकार का हेयर ऑयल बनाने के लिए, तो ताज़ा और फ्रेश किया हुआ इसमें कोई किसी प्रकार का कोई केमिकल नहीं रहता है और ना ही किसी प्रकार की एक्स्ट्रा स्मेल रहती है। इसमें कितने सारे औषधीय गुण रहते हैं जो हमारी बॉडी के लिए, हमारी हेयर के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए और इसको आसानी से हम अपने गमले में आसानी से लगा सकते हैं। छोटे छोटे गमले में भी हो जाता है। एलोवेरा एक बहुत जल्दी उगने वाला, बहुत जल्दी बढ़ने वाला पौधा भी है। इस तरीके की जो मैं ये दिखा रही हूँ आपको, ये तलवार जैसी इसकी पत्तियाँ होती है, सबसे ज़्यादा इसमें इसका प्रभाव रहता है। जब हम जेल वगैरह रहते हैं तो सबसे ज़्यादा जेल इसी से निकलता है। तो जितना हो सकता है आप इसका इस्तेमाल करें, अगर नहीं मिल रहा तो आप किसी भी तरीके का एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हो। तो हम केमिकल वाली चीज़ों से भी बच सकते हैं और अपने घर में इसको ज़रूर से उगाना चाहिए। मैं तो कहती हूँ हर गमले में ये होना चाहिए। यहाँ पर आयुर्वेद में इसके बहुत सारे मायने होते हैं। काफ़ी सारे हेयर प्रोडक्ट इसके बनते हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट इसके बनते हैं, जूस इसका मिलता है, तरह तरह का जूस मिलता है। तो आप अपने गमलों में यहाँ पर ताज़ा और फ्रेश उगाइएगा और इसका आनंद लीजिएगा। इसका जूस जूस बच्चे तक पी लेते हैं, बहुत अच्छा होता है। तो मैं आज जूस भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बड़ी आसानी से इसका हम जेल निकाल लेंगे। तो देख सकते हो आप कितने इसमें से जेल निकल रहा है।
जितनी इसकी पत्तियां तलवार जैसी रहेगी उतना इसमें से जेल ज़्यादा निकलेगा, ज़्यादा मात्रा में निकलेगा और गुणकारी पौधा है ये, तो इसका फ़ायदा हमें सबको लेना चाहिए। पौधा गुणकारी है और बहुत सारे लाभ हैं इसके। हम जब इसको इस तरीके से जेल निकाल कर डायरेक्ट अपने बालों पर अप्लाई कर लेते हैं तो ये चिपचिपा सा लग जाता है, जो कि हमें अच्छा नहीं लगता। आज हम इसका तेल बनाने वाले हैं। जिस यदि आपने इसका तेल बना चुके हो तो अच्छी बात है, नहीं बनाया तो आप ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा और इसका अप्लाई कीजिएगा अपने बालों पर। इससे हेयर ग्रोथ भी बढ़ती है, साथ में बालों का झड़ना भी बंद हो जाता है। रूसी वगैरह रहती जो बालों में वो भी कम हो जाती है, साथ में ये लीखे जो भी रहते हैं वो सब मर जाते हैं। आप इसके तेल बनाते समय थोड़ा सा यहाँ पर नीम के पत्ते डाल दीजिएगा, यहाँ पर जुओं और लीखे वाली यहाँ पर प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो हम इसका सारा जेल जो है निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैं जूस के लिए भी बना रही हूँ, तो जूस के लिए भी मैंने जो छोटे टुकड़े लिए थे उसका जेल मैं अलग से निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर हमने जेल तो निकाल लिया है, अब लेंगे यहाँ पर नारियल का तेल। नारियल का तेल से हम इसको बनाएंगे यहाँ पर। तो जिस मात्रा में हमने यहाँ पर जेल निकाला है उसी मात्रा में उतना ही हमने यहाँ पर लेना है नारियल का तेल। आप चाहे तो यहाँ पर सरसों के तेल में भी बना सकते हो, लेकिन बिना स्मेल का बना रहे हैं हम। और इसमें कोई भी स्मेल किसी प्रकार का ना तो जूस में आएगी ना तो इसके हेयर ऑयल में आएगी। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसको निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर साथ में आपको बता रही हूँ कि मैं यहाँ पर जूस भी बना रही हूँ। एक कटोरी में हम इसको निकाल लेते हैं। ऐसे जैसे जेल हमने यहाँ पर बालों के लिए तेल बनाने के लिए रख दिया है, वैसे हम यहाँ पर इसके जूस बनाने। यदि आप जूस पीते हो इसका और रेगुलर इसका सेवन कर रहे हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है ये। और इसमें किसी प्रकार का स्मेल वगैरह भी नहीं आती है। तो मैंने यहाँ पर एलोवेरा का जेल डाल दिया डायरेक्ट, और डाला है इसमें ये ताज़ी और फ्रेश पुदीने की पत्ती, और डालेंगे इसमें नींबू थोड़ा सा और फ्रेश करने के लिए। जब आप एक बार इसका जूस पी लोगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें किसी प्रकार का कोई भी केमिकल वगैरह नहीं रहता और अपने घर का बना रहता है। गर्मी हो या सर्दी हो, कभी भी हम इसका जूस पी सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार आप इसको पी लोगे तो फिर आपको बार बार ये अच्छा लगेगा और इस तरीके से आप बनाना चाहोगे, अच्छा लगता है। थोड़ा सा यहाँ पर नींबू डाला हमने, और यहाँ पर मैं लूँगी काला नमक। थोड़ा सा नींबू लगा लेते हैं साइड से। इसमें हम थोड़ा सा चीनी का पाउडर डालते हैं। अब छान देते हैं यहाँ पर एलोवेरा का जूस ताज़ा और फ्रेश एकदम से, साथ में नींबू का रस भी। एक हमने नींबू भी निचोड़ लिया था और नमक डाला हमने। साथ में यहाँ पर फ्लेवर के लिए जो पुदीना की पत्तियाँ डाली थी, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हो, बिना यहाँ पर नमक वगैरह का इस्तेमाल आसानी से इसको। सर्दियों में तो जैसे हमारे बाल बहुत सारे झड़ने लग जाते हैं, साथ में हमारी स्किन भी यहाँ पर बेजान से हो जाती है सर्दियों में। तो हम जो तेल बना रहे हैं इसका बहुत ही गुणकारी, आप चाहे अप्लाई कीजिएगा स्किन पर भी, चाहे तो यहाँ पर सिर में, बालों के लिए भी बहुत अच्छा है, साथ में स्किन के लिए भी।
और जूस तो हम बना ही रहे हैं और ताज़ा और फ्रेश। आप भी इस तरीके से बनाया करिए, आपको अच्छा लगेगा। एक बार बनाओगे तो बार बार फिर ऐसे ही बनाने का मन करेगा, क्योंकि बहुत ही हेल्थी है। साथ में डाइजेशन के लिए भी बहुत हेल्पफुल रहता है। और इसमें किसी भी प्रकार का कोई केमिकल वगैरह नहीं है बाहर के, जो हम खरीद कर पीते हैं एलोवेरा का जूस वगैरह। तो अपने घर में अपने गमलों में लगा हुआ जो ताज़ा और फ्रेश होता है उसकी बात ही कुछ और है। तो यहाँ पर हमने बातें करते करते यहाँ पर हमारा ये एलोवेरा का जूस भी हो गया तैयार। अब चलते हैं और इसका अब बनाते हैं हम यहाँ पर तेल। तो इसके लिए चलना होगा हमें यहाँ पर गैस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर ले ली कढ़ाई, आप चाहे तो यहाँ पर लोहे की कढ़ाई भी ले सकते हो। डाल देते हैं पहले यहाँ पर नारियल का तेल और ऊपर से डालेंगे जेल। अच्छा सा ग्राइंड हो चुका है ये। बस अब हमने इसको बिल्कुल धीमी आंच पे रख देना है एक से डेढ़ घंटे के लिए, या जब तक ये बिल्कुल पक के तैयार ना हो जाए। अपने आप ही पता चल जाएगा इसका जेल जो है सिकुड़ जाता है और सारे गुण जितने भी होते हैं एलोवेरा में सारे इस तेल में आ जाएंगे। और यदि आपने पहले इसका तेल बना तो आप इसके औषधीय गुणों को जानते हो, और यदि आपने नहीं बनाया तो आप भी अपनी हेयर समस्या और स्किन प्रॉब्लम को दूर कर सकते हो इस तेल को बना करके। तो अब ये तेल बन गया है, झाग सा उठ गया है इसमें। तो हमें धीमी आंच पे पकाना होता है ताकि इसका जो जेल है अब्जॉर्ब हो जाए और इसके सारे गुण जो है तेल में आ जाए। अब हम गैस कर देते हैं बंद और इसको ठंडा करने के लिए रख देते हैं। तो ये ठंडा भी हो गया है, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा यहाँ पर तेल बन के तैयार हुआ है। अब हम इसको बर्नी में डाल देते हैं। तो इसमें जेल रहता है, जेल जो है अलग हो जाता है और तेल अलग। तो सारे औषधीय गुण जो है इस तेल में आ गए हैं। अब हम अपनी स्किन पे इसको अप्लाई कर सकते हैं और अपने हेयर पे। बेजान से हो चुके बालों में भी जान डाल देगा ये तेल। औषधीय गुणों से भरपूर अपनी स्किन पे लगाइएगा या अपने हेयर फॉल पे। हेयर फॉल ज़्यादा हो रहा है, सर्दियों में ज़्यादातर होता है खास करके, आप अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पर तेल बन के तैयार है। आशा करती हूँ आज की होम रेमेडी आपको हेल्पफुल रहेगी। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.